देश भर में जहां धूमधाम से होली मनाई गई तो वहीं कई जगह मारपीट की घटना भी हुई, जिसमें कई लोग घायल हुए। वहीं आपको बता दें कि बिजनौर में होली खेलने के दौरान दो पक्षों में बवाल हो गया। मारपीट में आधा दर्जन से अधिक लोग घायल हो गए। घटना की सूचना पाकर मौके पर पहुंची पुलिस ने दोनों पक्षों की ओर से 10 से 12 लोगों के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर मामले की जांच शुरू कर दी है। बता दें कि होली पर डांस करने को लेकर अलग अलग जातियों के लोगों के बीच हुए संघर्ष में आधा दर्जन से ज्यादा लोग घायल हो गए। मारपीट में किसी का सिर फट गया तो कोई लहूलुहान हो गया। घायलों का अस्पताल में इलाज चल रहा है। पुलिस के अनुसार नजीबाबाद के गांव मुख्तारपुर में रंग खेलने के दौरान गांव में एक घर के बाहर स्पीकर बॉक्स बज रहा था, जिस पर कुछ युवा डांस कर रहे थे। इस दौरान डांस करते हुए दलित पक्ष का एक लड़का भी वहां पहुंच गया। तभी गाने को लेकर विवाद हो गया। पहले दोनों पक्षों के युवकों को वहां से समझाकर भेज दिया गया, लेकिन बाद में फिर से दोनों पक्ष भिड़ गए। दोनों पक्षों ने एक दूसरे पर जमकर हमला किया, जिसमें आधा दर्जन से ज्यादा लोग गंभीर रूप से घायल हो गए। अब इस मामले में बसपा सुप्रीमो और पूर्व मुख्यमंत्री मायावती ने भी अपनी प्रतिक्रिया दी है। मायावती ने पोस्ट करते हुए लिखा कि जिला बिजनौर में नजीबाबाद के मुख्तियारपुर गांव में सामंती तत्वों द्वारा दलित परिवारों पर जानलेवा हमले में अनेक लोगों के घायल होने की घटना गंभीर व अति दुखद है। सरकार एससी एसटी एक्ट के तहत दोषियों के खिलाफ सख्त कार्रवाई करे ताकि चुनावी माहौल न बिगड़े। चुनाव आयोग भी इसका संज्ञान ले। वहीं मायावती के बाद सोशल मीडिया पर भी लोगों की प्रतिक्रियाएं देखने को मिल रही हैं। सुनील शुक्ला लिखते हैं कि यहां पर रावण जैसे लोग इनकी आवाज़ नहीं उठाएंगे क्योंकि मुद्दा उनके एजेंडे में नहीं बैठ रहा होगा। असामाजिक तत्वों द्वारा दलित परिवार पर हमला, यह घटना बिजनौर के नजीबाबाद के मुख्तियारपुर गांव की बताई जा रही है, जहां असामाजिक तत्वों द्वारा दलित परिवारों पर जानलेवा हमले किए गए और इसमें बहुत लोगों के घायल होने की बात भी सामने आ रही है। अति गंभीर व दुखद है। एडवोकेट भीम लिखते हैं कि जिला बिजनौर में नजीबाबाद के मुख्तियारपुर गांव में सामंती तत्वों द्वारा दलित परिवारों पर प्राणघातक हमले में अनेक लोगों के घायल होने की घटना गंभीर व अति दुखद। सरकार एससी एसटी एक्ट के तहत दोषियों के खिलाफ सख्त कार्रवाई करे ताकि चुनावी माहौल न बिगड़े। आलोक लिखते हैं कि यूपी में लगातार दलितों पर अत्याचार बढ़ रहा है। uttar pradesh के जिला बिजनौर में नजीबाबाद के मुख्तियारपुर गांव में असामाजिक तत्वों द्वारा दलित परिवारों पर जानलेवा हमला किया गया, जिसमें कई लोग घायल हुए हैं।